निमिश्कार अबेकरे खबरफास का डिजिटल प्लाटफॉर्म और मैं हम आपके साथ हकुम्ब पवाद देश में लोगसभा चुनाफ खत्म हो चुके हैं कल यानि 4 जून को वोटो के गिंति के साथ ये चुनाफ परिणाम खोशित के जाएंगे लेकिन इस से पहले एक्जिट पोल के नतीजे बेहर चुकाने वाले है इस समय सभी की निगाहे को चनिंदा राज्य पटिके हुई है जिसमें से बिहार गेक है बदादी के बिहार में लोगसभा की 40 सीटे है बिहार में चनाफ के दौरान NGA से लेकर इंडिया ब्लॉक में शामिल तमाम सियासी दलों ने अपनी पूरी ताकत जोगनी है अब सभी को इंतिजार कल आने वाले रिजर्ट का है ऐसे में आये जानते हैं तमाम एक्जिट पोल बिहार में किसकी जीत की और इशारा कर रहे है आशित एक्सेक्समा इंडिया के एक्जिट पोल के आंकडों के अनुसार जो नतीजे निकल कर सामने आ रहे है उसके मुदाबिक इस बार एंडिया को बिहार में 2019 के मुकाबले 6-10 सीटों का नुकसान होता दिख रहा है प्रुधान वंत्री नरेंद्र मोधी के अगुआई वाले इस गट्च बंदन को बिहार में 29-33 सीटे मिली के सम्भागना है गौटलब है कि 2019 लोगसवा चुनाफ में विहार में एंडिया ने को 40 में से 49 सीटों पर पर्चम रह रहाया था ऐसे में इस बार भी सबकी नजरे विहार पचिके हुई है यानि इसका मतलब है कि बिहार में इंदी व्लोग का बहुत जादा तो नहीं लेकिन कुछ सीटों का फाइदा जरूर हुटा दिख रहा है जहां तक बिहार की हॉट सीट की बात है तुम्हां कई दिक्गत चुनाफ में हारते दिख रही है सबसे पहले बात बिहार के सबसे चट्चित सीटों में से एक पूर्णिय लोग सबासी इस सीट पर जेडियो के संतोष खुश्वाह, राज़त की वीमा भारती और पपू यादव की बीश्त्री कोणिय मुकाबला है इस सीट पर राज़त की कोर वोट बैंक माने जाने वाले मुस्लिम यादव वोटर में पपू यादव की मस्बूत पैठ दिखाए दे रही है चुनाफ से ठीक पहले पपू यादव ने अपनी पार्टी का विले कॉंग्रिस भिकर दिया था पपू यादव को पूरी उम्मीद थे कि कॉंग्रिस पूरिया से उन्हें टिकेट दे लेकिन बिहार की सियासत की पितामा कहे जाने वाले लालो यादव ने आखरी मौके पर दाव खेल कर पपू यादव की टिकेट पर रोक लगा दी काफे दिन उतजार करने के बाद आखर पपू यादव में बताव निर्दली उम्मिदवार की पूर्णिया सीट से नामांग दन ताहिर गड़ दिया जिसके बाद इस सीट पर मुकाबला इंडिया ब्लॉक की मुश्किले बढ़ गई पूनिया सीट पर पपू यादव को कॉंगरस से टिकेट नहीं मिलने के कारण उन्हें कुछ सिंपिती वोट भी मिलने के संभाव में जताए गई है जिसका सीधा नुकसान राज़त कैंडिडेट को होता दिख रहा है एक्सिट पूल में उसका फायदा एंडिये को मिलने के संभाव ना जताए गई है बिहार का लेनिंगाट कहे जाने वाले बेगु सराइब ये बीजेपी ने फिर से गरीराज सिंग को चनावी रण में उता रहा है इस बार उनका मुकावला यहाँ CPI के अब धेश राय से है गिरीराज सिंग को लेकर सप्ता वियोधी लहर का महौल जरूर है लेकिन नरेंद्र मोधी और राश्वात के नाम पर एक बड़ी आबादी जाती से उपर उचकर उनके साथ मजबूती से खड़ा है वही दूसरी तरफ सारे लोकसवा सीट में भाश्वा की राजिये प्रता वूधी और लालु पसा यादव की दूसरी बेटी रोहनी अश्यारे के बीच कांटे की टकर होती देख रही है जाती के नाम पर यादव जहां रोगली के साथ एक जुट हो गए तो राजबूध रूडी के साथ इनके अलावा स्पन जातिया राश्यवाद अदलित महादलित मोधी की युजनाओं के नाम पर बीजेपी के साथ खड़े हो गए है और इसका लाब बीजेपी को मिलता हुआ दिखाई भी रहा है वहीं अगर बात हाजब लुक्स बस सीटी की जाए तो चिराग पास्वान के पिता की विरासत बचाने में काम्याब होते दिख रहे हैं चिराग पास्वान को यहां पिता की विरासत के साथ एम नरेंद्र मोदी के चहरे का भी सपोर्ट में रहा है पिछले 47 सालों से पास्वान परिवार का हाजब को उसे सीधा कनेक्शन रहा है इसके लाबा कारकार्ट सीट की बात की जाए तो NDA की तरफ से उपेंद्र कुश्वाहा तो इंडी कट बंदन की तरफ से CPIM की राज़ा राम सिंग के बीच सिधा मुकाबला है दो कुश्वाह के बीच की लडाय को भोचपुरी स्टार पावन सिंग नहीं हां निर्दले मैदान में उतर कर ना केवन मुकाबले को त्रिकोरिय बनाया है बलकी रोचब में बना दिया है यूवा और राज़पूर जाती के लोग पवन सिंग की तरफ आकरशित हो गए है पीम मोदी के नाम का लाव उपेंद्र खुश्वाह को होता हुआ दिखाई दे रहा है अब देखने वाली बात होगी कि चार जुन को यानि कल का नतीजा किसके पक्ष में जाता है अब तक के लिए इतना ही देश और धुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे है खब